नमस्कार दोस्तों, good morning. Get success 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आप सभी के लिए फिर से लेकर आ चुका हूँ करंट अफेयर्स का एक और वीडियो। आज आपके है 8 सितंबर, तो 8 सितंबर की मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे राजस्थान प्लस इंडिया और वर्ल्ड के भी यहाँ पे करंट अफेयर्स देख लेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर करना। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, पहले वो देख लेते हैं कि मरु उत्सव कहाँ मनाया जाता है, और आप सभी दोस्तों ने सही जवाब दिया था जैसलमेर में। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। अब आज के लिए आपका क्वेश्चन जिसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में कि मेमंद आभूषण कहाँ पहना जाता है, तो ये आपको बताना है कहाँ पे पहना जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, इसका जवाब फटाफट से आप कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। चलिए आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन के साथ यहाँ पे स्टार्ट करते हैं कि हाल ही में कौन सा जिला इंस्पायर अवार्ड मानक योजना में देश का रोल मॉडल बना है, तो ये बना है दोस्तों झुंझुनू, यानी कि बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो इंस्पायर अवार्ड मानक योजना देश में चलाया जाने वाला एक अनूठा अभियान है जिसके तहत भारत सरकार के विज्ञान एवं तकनीकी मंत्रालय द्वारा युवा वैज्ञानिकों की खोज का प्रयास किया जाता है। ये आप समझ गए कि इंस्पायर अवार्ड मानक योजना क्या है। अब इस क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि झुंझुनू को क्यों मिला, ऐसा इसने क्या किया था। तो झुंझुनू जिले ने 4444, ये संख्या याद रखिएगा, आइडियाज़ अपलोड करते हुए पूरे देश में चौथा स्थान हासिल किया और राजस्थान में पहला स्थान हासिल किया। जब देश के वैज्ञानिकों ने 10 लाख में से लगभग 1 लाख बाल वैज्ञानिक यानी कि युवा वैज्ञानिकों का चयन किया तो झुंझुनू के आइडियाज़ जो अपलोड किए गए थे इतने सारे, इनको श्रेष्ठ साबित हुए। ये जो आइडियाज़ है वो एकदम टॉप के साबित हुए, ठीक है। और नॉमिनेशन के अंदर चौथे स्थान से ये दूसरे स्थान पर पहुंच गया, यानी कि 2 स्थान का इसे और यहाँ पे फ़ायदा मिला। तो इसके तहत सेकंड पोजीशन में ये पूरे देश भर में रहा, तो और साथ में राजस्थान का इन्होंने यहाँ पे गौरव बढ़ाया। तो इसीलिए ये पूरा क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पे करवाया है। इंस्पायर अवार्ड मानक योजना इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में ज़रूर पूछा जा सकता है। और इसके तहत झुंझुनू जिले के कितने विद्यार्थियों का यहाँ पे चयन हुआ है वो देख लीजिए, छः सौ पैंसठ, सिक्स हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव विद्यार्थियों का चयन हुआ है, जिनको प्रत्येक को, प्रत्येक एक विद्यार्थी को दस हज़ार रुपये यहाँ पे मिलने वाले हैं, यानी कि हर एक विद्यार्थी को दस दस हज़ार रुपये मिलेंगे। अच्छा, यहाँ पे बात किसकी है, झुंझुनू की। तो ये रहा मैप में आपके सामने झुंझुनू। क्या कहते हैं इसे? ताम्र जिला कहते हैं, एक तो ये हो गया। अच्छा, ताम्र जिला तो इसे कहते हैं, ताम्र नगरी किसे कहते हैं? खेतड़ी को, ये आप याद रखिएगा, इनमें कंफ्यूज मत होना। और क्या कहते हैं इसे? शेखावाटी का सिरमौर जिला, ठीक है, शेखावाटी का सिरमौर जिला भी कहते हैं। उसके अलावा लोहारगल यहाँ पे स्थित है, रानी सती मेला यहाँ पे लगता है, ये आपको पता ही होगा झुंझुनू में। यहाँ पे एक अजीत सागर बांध भी है, नरहड़ पीर जी, ठीक है, ये इसका मेला लगता है नरहड़ के अंदर। लोहारगल मैंने आपको बता ही दिया। लोहारगल में फेमस क्यों है? अभी हाल ही में हमने ये भी पढ़ा था कि इसकी जो 24 कोसीय परिक्रमा है वो हज़ारों सालों में पहली बार रद्द की गई थी कोविड नाइन्टीन के कारण। हमने पढ़ा था ना क्वेश्चन, याद होगा आपको। तो ये वही लोहारगल है। इसके अलावा और क्या है यहाँ पे, शेखावाटी ब्रिगेड का गठन यहीं पे किया गया था। नवलगढ़ यहीं पे स्थित है। गींदड़ चप ढप परंपरागत लोक नृत्य है यहाँ के। एक अकवाली है जहाँ पे देश की प्रथम खनिज कोर लाइब्रेरी स्थापित की गई थी। तो ये सारी बात होगी झुंझुनू की। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रायोगिक तौर पर इस्तेमाल करने वाला राजस्थान का पहला विश्वविद्यालय कौन सा बनने जा रहा है? तो वो बनने जा रहा है दोस्तों मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय। ये ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यह है कहाँ पे, आप सभी को पता है उदयपुर के अंदर है। तो नवनियुक्त कुलपति प्रोफेसर अमेरिका सिंह विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन के बाहर एक ऐसे रोबोट को तैनात कर तैनात करवाने वाले हैं जो न सिर्फ थर्मल स्कैनिंग एवं सैनिटाइजेशन की व्यवस्था करे, बल्कि जो भी अतिथि आते हैं, जो भी कॉलेज के अंदर या वहाँ पे आते हैं विश्वविद्यालय में, उनको नमस्कार करे एवं उनको किस प्रकार से मिलना है या किससे मिलना है एवं किस तरीके का काम उनको है उसका जवाब भी वो रोबोट उनको दे सके। जैसे कि आप वहाँ पे विश्वविद्यालय में गए तो रोबोट आपसे पूछ लेगा कि आपको किससे मिलना है, आपका क्या काम है, और जैसा ही आप उसको जवाब दोगे वो आपको रिटर्न में जवाब दे पाएगा कि अंदर कौन है या नहीं मिल सकते या जो भी है वो आपको वहाँ पे जवाब दे पाएगा। तो इस तरीके का रोबोट वहाँ पे लगाने की प्रयास चल रहे हैं। और एक नाम मैंने अभी आपको बताया है प्रोफेसर अमेरिका सिंह, ये हाल ही में इस मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के कुलपति बने हैं। इसका मैंने आपको क्वेश्चन भी करवाया था, आप डेली अगर क्लास लेते हो तो आपको याद होगा, ठीक है। तो ये बात इस क्वेश्चन की हो गई। अच्छा, बात हमने यहाँ पे किस किसकी की है, उदयपुर की। तो देखिए उदयपुर से आपको कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चन रिवाइज करवा रहा हूँ। उदयपुर के अलसीगढ़ में हाल ही में हमने पढ़ा था कि उदयपुर के अलसीगढ़ के अंदर फिल्म सिटी की स्थापना की जाएगी। वर्ल्ड म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन यहीं पे किया गया था। अच्छा, ट्रैवल लेजर मैगजीन के द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ शहरों की सूची में उदयपुर को शामिल किया गया था। अभी स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 जो रिपोर्ट आई थी उसके अंदर एक से लेकर 10 लाख आबादी वाले टॉप 100 शहरों में उदयपुर की रैंक क्या रही थी, चौपनवीं, और राजस्थान की तरफ से ये टॉप पे रहा था, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। राजस्थान की तरफ से सिर्फ दो ही जिले थे जो टॉप 100 में रहे थे, एक से लेकर 10 लाख आबादी में। एक तो उदयपुर था, एक था चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ की रैंक रही थी इक्यासीवीं। और हाल ही में एक क्वेश्चन और हमने पढ़ा था कि भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय ने वर्षा जल संरक्षण में नवाचार के लिए पुरस्कार हेतु उदयपुर जिले को सर्वश्रेष्ठ जिले के रूप में चिन्हित किया है। तो इतने सारे क्वेश्चन बनते हैं आपके उदयपुर से संबंधित। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि वर्ष 2022-23 तक कितनी नई ग्राम सेवा सहकारी समितियों का गठन किया जाएगा? तो 2000।
सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो ग्राम स्तर पर अधिक से अधिक व्यक्तियों एवं किसानों को सहकारिता के दायरे में लाकर वर्ष 2022-23 तक 2000 नई ग्राम सेवा सहकारी समितियों का गठन किया जाएगा। राज्य की सभी ग्राम सेवा सहकारी समितियों को खाद्य एवं कीटनाशक बेचने के लाइसेंस जारी किए जाएंगे इसके अंदर। अच्छा, वर्तमान की अगर मैं बात करूं तभी प्रदेश में कितनी ग्राम सेवा सहकारी समितियां कार्यरत हैं, तो उनका आंकड़ा मैं आपको बता देता हूं 6545। और अब ये 2000 और बनेगी, ठीक है। अभी वर्तमान में इतनी है और 2000 अब नई बन जाएगी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में राजस्थान में किसकी जयंती पर ग्लोबल कॉन्क्लेव का आयोजन कराने की घोषणा अशोक गहलोत ने की है? तो महात्मा गांधी। ये ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और हाल ही में दोस्तों मैंने आपको अगस्त महीने की पूरी राजस्थान करंट अफेयर्स प्रोवाइड करवा दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पे आके जरूर देख लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। साथ ही राजस्थान के अंदर वर्तमान में कौन क्या है, जैसे कि वर्तमान में कौन अधिकारी है, कौन मंत्री है, उनके बारे में भी एक वीडियो अपलोड कर दिया है, तो वो भी आप चैनल पे आके देख सकते हो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे रखा है। और इस वीडियो की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। साथ ही हमारे इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट डिटेल भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोविड नाइन्टीन महामारी को देखते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से महात्मा गांधी की डेढ़ सौवीं जयंती पर ग्लोबल कॉन्क्लेव और उनके जीवनी पर आधारित लाइट एंड साउंड शो का आयोजन किए जाने के यहाँ पे निर्देश जारी किए हैं। अच्छा, एक चीज़ आप मुझे ये बताइए कि इनकी जो जयंती है वो कब मनाई जाती है? मेरे हिसाब से आप सभी को पता होगा, कमेंट बॉक्स में फटाफट से बताइए, ठीक है। महात्मा गांधी जी की जयंती कब मनाई जाती है? तो राज्य से लेकर जिला एवं ब्लॉक स्तर तक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा इनकी जयंती के ऊपर। अच्छा, इन आयोजनों की थीम वो क्या रहेगी? वो रहेगी महात्मा गांधी का शांति एवं अहिंसा का संदेश। जो ये शांति और अहिंसा का संदेश देते थे वही थीम रहने वाली है इस बार की। और साथ में राज्य स्तरीय महात्मा गांधी सद्भावना अवार्ड भी यहाँ पे प्रदान किए जाएंगे इनकी जयंती पर। अब मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ कि इनकी जयंती कब मनाई जाती है, ठीक है, ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में कोविड नाइन्टीन से संबंधित रिपोर्ट हेतु ऑटोमेटिक सिस्टम विकसित किए जाने की घोषणा किसने की है? अशोक गहलोत ने। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की पहल पर राजस्थान में चिकित्सा विभाग ने ऑटोमेटिक सिस्टम विकसित किया है, जिसके अंतर्गत प्रदेश में 7 सितंबर से कोरोना जांच की जो रिपोर्ट है वो संबंधित व्यक्ति के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर सीधे उनको ही मिल सकेगी, यानी कि उनको बाहर नहीं जाना पड़ेगा रिपोर्ट लेने के लिए, घर बैठे अपने मोबाइल पर वो रिपोर्ट पा सकेंगे, ठीक है। तो चिकित्सा विभाग ने कोरोना की रिपोर्ट की सूचना संबंधित व्यक्ति तक तुरंत पहुंचाने का ऑटोमेटिक सिस्टम यहाँ पे विकसित किया है, यानी कि रिपोर्ट उनको जल्द से जल्द मिल सके, रिपोर्ट के बारे में उनको जल्द से जल्द पता चल सके, इसीलिए ऑटोमेटिक सिस्टम यहाँ पे विकसित किया है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में राजस्थान के किस ज़िले में प्रदेश का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हॉकी एस्ट्रोटर्फ तैयार किया गया है? तो कहाँ पे किया गया है ये आपको बताना है। तो ये किया गया है दोस्तों उदयपुर के अंदर। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, उदयपुर के खेल गांव में। अच्छा, ये आपसे डायरेक्टली अगर एग्जाम में ये ऑप्शन दे दे तो ये भी याद रखिएगा, उदयपुर के खेल गांव में। इसकी जो लागत है यानी कि बनाने का जो खर्च है वो कितना है, पाँच पॉइंट पचास करोड़ रुपए, यानी कि साढ़े पाँच करोड़ पचास लाख रुपए। और ये जो हमने बात की है हॉकी एस्ट्रोटर्फ, ठीक है, ये बेसिकली एक मैदान ही है हॉकी का जहाँ पे हॉकी खेली जाती है, लेकिन ये आर्टिफिशियल रूप से तैयार किया जाता है। यानी कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो घास होती है, बेसिकली आपने जो मैदान में घास देखी होगी वो नेचुरल तरीके से उगती है, लेकिन ये आर्टिफिशियल तरीके से उगाई जाती है, कृत्रिम घास होती है। बेसिकली जो साधारण घास होती है उसकी अपेक्षा ये ज़्यादा मजबूत होती है। मिट्टी यानी कि जो वहाँ की जो मिट्टी है उसको ज़्यादा मजबूती से पकड़े हुए रखती है। और इसका जो मैदान होता है वो पूरी तरीके से समतल होता है। आपने जो नॉर्मली मैदान देखे होंगे किसी भी खेल के, उसमें आपने अगर नेचुरल घास देखी होगी तो वो उबड़ खाबड़ रहती है, लेकिन ये आर्टिफिशियल तरीके से लगाई जाती है, इसीलिए जो मैदान होता है वो पूरा एकदम समतल होता है। ये इसकी खास विशेषता है, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में किस कंपनी को आईपीएल के तीन सत्रों के लिए आधिकारिक पार्टनर के रूप में चुना गया है? तो कौन सी कंपनी है? अनअकैडमी। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी कि अनअकैडमी को तीन सत्रों के लिए ऑफिशियल पार्टनर के रूप में चुना गया है। अनअकैडमी क्या है? एक एडुटेक कंपनी है। तीन सत्र कौन से होंगे? तीन सत्र, एक तो अभी वर्तमान वाला 2020, फिर 2021 और 2022, इन तीन सत्रों के लिए आईपीएल का एक आधिकारिक पार्टनर यानी कि ऑफिशियल पार्टनर के रूप में इसे चुन लिया गया है। अच्छा, एक क्वेश्चन हमने कुछ दिन पहले पढ़ा था कि आईपीएल की टाइटल स्पॉन्सरशिप वो किसे दी गई थी? वो ड्रीम इलेवन को दी गई थी। तो इन दोनों का क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होना। आईपीएल की जो टाइटल स्पॉन्सरशिप है वो तो ड्रीम इलेवन को दी गई थी और इसका जो आधिकारिक पार्टनर अब चुना गया है वो अनअकैडमी को चुना गया है तीन सत्रों के लिए। अच्छा, और पहले इसकी जो टाइटल स्पॉन्सरशिप थी वो किसके पास थी? वीवो के पास थी, ठीक है। वीवो आईपीएल आपने नाम सुना ही था। अब उसकी जो टाइटल स्पॉन्सरशिप है वो इस साल के लिए ख़त्म करके ड्रीम इलेवन को दे दी है। ये आपको मैंने क्वेश्चन पहले ही करवा दिया था। अच्छा, आईपीएल जो 2020 अभी होने वाला है, ठीक है, ये कौन सा है? तेरहवां आईपीएल होगा, तेरहवां एडिशन है। होने वाला कहाँ पे है? यूएई के अंदर। अभी हाल ही में उन्नीस सितंबर से ये शुरू हो जाएगा, ये आपको पता ही है। तो ये बात होगी इस क्वेश्चन की। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में breaking the cocoon at the rate forty पुस्तक को किसने लिखा है? तो राधा नायर ने। ये ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो राधा नायर बेसिकली एक लेखिका है और हाल ही में इन्होंने breaking the cocoon at the rate forty नामक पुस्तक को लिखा है। अदर ऑप्शंस की हम यहाँ पे अगर बात करें, डॉक्टर अदीशा दास की अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने भी हाल ही में एक बुक लिखी थी जिसका नाम था द योगिनी पोयम्स, ठीक है, the Yogini poems love and life. फिर से रिपीट कर देता हूँ, the Yogini poems love and life.
यतीश यादव की अगर मैं बात करूं, ये सभी मैं आपको वैसे बेसिकली करवा चुका हूं, ये हम रिवाइज के तौर पर अदर ऑप्शंस लेते हैं। यतीश यादव की बात करूं तो इन्होंने हाल ही में एक बुक लिखी थी रॉ से संबंधित, raw a history of India's covert operation. Neena Rai की बात करें तो हाल ही में इन्होंने एक बुक लिखी थी अमेजिंग अयोध्या, ठीक है, अमेजिंग अयोध्या नाम से एक इन्होंने बुक लिखी थी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में इयान बेल ने संन्यास की घोषणा कर दी है, ये किस देश से है? तो इयान बेल आपको पता होगा इंग्लैंड के खिलाड़ी थे। सी ऑप्शन आपको यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो इंग्लैंड क्रिकेट टीम के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी है इयान बेल और अभी इन्होंने ही प्रोफेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। तो स्पोर्ट्स से संबंधित जो भी क्वेश्चन होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए यह वाला आपको यहाँ पे करवा दिया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में कनाडियन स्पेस एजेंसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई है? ये इंपॉर्टेंट है, लीसा कैपबेल। ये ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो कनाडियन स्पेस एजेंसी के हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई महिला वहाँ की अध्यक्ष बनी है। नाम क्या है? लीजा कैपबेल। अदर ऑप्शंस की मैं बात करूँ कारमेन रेनहार्ट की, तो वर्ल्ड बैंक, ठीक है, हाल ही में वर्ल्ड बैंक की चीफ इकोनॉमिस्ट बनी थी हाल ही में। थियरी डेलापोर्ट की अगर हम बात करें तो विप्रो, ठीक है, ये विप्रो है, विप्रो की एमडी सीईओ बनी थी, बने थे हाल ही में ये। मार्कोस ट्राइजो, ये भी इंपॉर्टेंट है, न्यू डेवलपमेंट बैंक के अगले अध्यक्ष ये बने हैं। तो सारे अदर ऑप्शंस के बाद हमने यहाँ पे कर ली है और 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं with full details. Other option जो भी थे पूरे डिटेल के साथ करवाए हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।